और ना मैं बैठ के ना बुलिया औकात मारी, गाड़ियां के पीछे हरियाणा मारी जात।
ਸੋ ਇਹ ਗਾਇਸ, ਕੀ ਹਾਲ ਚਾਲ ਸਭ ਦਾ? ਫੁੱਲ ਸਾਰੇ ਵਧੀਆ ਹੋਵੋਗੇ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਇਹ ਮੈਂ ਸਿੱਧਾ ਇੰਟਰਵਿਊ ਦਾ ਰਿਐਕਟ ਨਹੀਂ ਕਰ ਰਿਹਾ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿਉਂਕਿ ਕਈ ਵਾਰ ਨਿਊਜ਼ ਚੈਨਲ ਵਾਲੇ ਕਾਪੀਰਾਈਟ ਸਟ੍ਰਾਈਕ ਸਟਰੂਈਕ ਜੇ ਮਾਰ ਦਿੰਦੇ ਆ। ਸੋ ਇਹ ਕੀ ਚੀਜ਼ ਹੈ? ਇਹ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ 10 ਮੇਨ ਗੱਲਾਂ ਜੋ ਬਿਸ਼ਨੋਈ ਨੇ ਆਪਣੇ ਇੰਟਰਵਿਊ ਵਿੱਚ ਕਹੀਆਂ ਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਉਹ ਗੱਲਾਂ ਕੀ ਨੇ, ਅੱਜ ਉਹ ਸੁਣਦੇ ਆ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਮੇਨ ਗੱਲਾਂ ਸਿੱਧੂ ਬਾਈ ਬਾਰੇ, Salman Khan ਬਾਰੇ ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਸਾਰਾ ਕੁਛ, ਹੋਰ ਵੀ ਕਈ ਚੀਜ਼ਾਂ ਆਪਣੇ ਬਾਰੇ ਦੱਸੀਆਂ, ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਬਣਾਉਣ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕੀਤੀ, ਸਭ ਉਹ ਅੱਜ ਸੁਣਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਹੈ।
पहला, sidhu moosewala को गोल्डी बराड़ ने मारा। गैंगस्टर Lawrence Bishnoi के मुताबिक sidhu moosewala का मर्डर गोल्डी बराड़ ने करवाया था। गोल्डी बराड़ ने ही सब कुछ प्लान किया था। मैं भी मूसेवाला से खफा था क्योंकि वो हमारे विरोधी गैंग का समर्थन करता था।
ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਤਾਂ ਹੀ ਫਿਰ ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ, ਤਾਂ ਹੀ ਉਹ ਇੱਕ ਆਈ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਿ ਰਿਕਾਰਡਿੰਗ ਵਿੱਚ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀ ਗਿਆਨੀ ਮਾਰਤਾ, ਅਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਕੌਣ ਕੀ, ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਸਮਝਾਉਂਦੇ ਚੰਗੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਕਿ ਉਹ ਮਾਰਤਾ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਕਰਕੇ।
पंजाबी सिंगर मूसेवाला की बीते साल 29 मई को गोलियों से भूनकर हत्या कर दी गई थी। जांच में सामने आया था कि गैंगस्टर Lawrence Bishnoi इस हत्याकांड का मास्टरमाइंड था। उसके करीबी गैंगस्टर और दोस्त गोल्डी बराड़ ने मूसेवाला की हत्या की जिम्मेदारी ली थी। दूसरा, मूसेवाला की हत्या में मैं शामिल नहीं था। Lawrence
ਅੱਛਾ ਠੀਕ ਹੈ, ਮਤਲਬ ਕਿ ਅੱਗੇ ਅੱਗੇ ਯਾਰ ਦੋਸਤ ਜਾਂ ਟੀਮ ਸ਼ਾਮਲ ਹੈਗੀ ਸੀ, ਬਟ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਹੈਗਾ ਸੀ।
बिश्नोई ने कहा, मुझे जानकारी थी कि हत्या होने वाली है, लेकिन मैं हत्या की प्लानिंग में शामिल नहीं था। गोल्डी बराड़ ने मेरे गैंग के लोगों के साथ मूसेवाला की हत्या की थी। हमने विक्की और गुरुलाल की हत्या का बदला लिया था। दोनों मेरे भाई के जैसे थे।
ਅੱਛਾ, ਮਤਲਬ ਹਜੇ ਵੀ ਉਹੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ ਆ। ਅਤੇ ਉਹ ਯਾਰ ਵਿੱਕੀ ਵਾਲੇ ਕੇਸ 'ਚ ਤਾਂ ਸਿੱਧੂ ਦਾ ਕੁਛ ਹੈ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸੀਗਾ, ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕਿਆ ਚੱਕਰ ਹੈ ਕਿਆ।
गुरुलाल गोल्डी का छोटा भाई था। जिन लोगों ने उनकी हत्या की थी, मूसेवाला उनके साथ घूमता था और उन्हें बचाता था।
ਅੱਛਾ।
तीसरा, मूसेवाला की हत्या के वक्त सो रहा था। जब मूसेवाला की हत्या हुई तो मुझे कनाडा से दोस्त ने फोन करके बताया था। मैं उस वक्त सो रहा था। यह रिमांड पर आने के बाद मुझे पता चला कि मूसेवाला को गोल्डी ने मरवाया है। तब मेरा फोन बंद था। मेरे गैंग के लड़के गोल्डी भाई के संपर्क में थे। गोल्डी भाई मेरे गैंग को चला रहे हैं।
ਅੱਛਾ, ਓਕੇ।
चौथा, नेतागिरी में सिंडिकेट बना रहा था मूसेवाला।
ਆਹ ਤਾਂ ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਸੀਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕਿ ਮੂਸੇਵਾਲੇ ਦੇ ਪੁਲਿਸ 'ਚ ਵੀ ਪਹੁੰਚ ਸੀਗੀ ਅਤੇ ਕਹਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਕਿ ਸਿੰਡੀਕੇਟ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰ ਰਿਹਾ, ਮੰਤਰੀ ਬਣ ਰਿਹਾ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ। ਕਿਹੜਾ ਸਿੰਡੀਕੇਟ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰਨਾ ਸੀ ਯਾਰ ਉਹਨੇ? ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਸੀ ਕਰਨਾ ਯਾਰ ਉਹਨੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇਹ ਬਸ ਨਾ ਥੋੜ੍ਹੇ ਜਿਹੇ, ਚਲੋ ਦੇਖੋ ਕਹਿਣਾ ਨਹੀਂ ਚਾਹੀਦਾ, ਬਟ ਫਿਰ ਵੀ ਇਹ ਥੋੜ੍ਹੇ ਬਹਾਨੇ ਜਿਹੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਮਾੜੇ ਮੋਟੇ। ਮੈਂ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਹੂੰਗਾ ਕਿ ਚਲੋ ਕਿਵੇਂ ਆ ਕਿਵੇਂ ਨਹੀਂ, ਮੇਨ ਕਹਾਣੀ ਕੀ ਹੈ। ਜੇ ਇੰਨਾ ਹੀ ਉਹ ਮਾੜਾ ਸੀਗਾ ਤਾਂ ਉਹਦੇ 'ਤੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਕੇਸ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਪੁਲਿਸ ਨੇ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੱਸੀਆਂ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ, ਉਹਦੇ ਘਰ ਦੇ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਨੂੰ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਦੇ ਹੈਗੇ, ਸਾਰਾ ਕੁਛ ਆ ਨਾ ਫਿਰ, ਠੀਕ ਹੈ। ਅਤੇ ਇੱਦਾਂ ਬਿਲਕੁਲ ਹੀ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਕੱਢ ਲੈਣਾ ਸਾਈਡ 'ਤੇ, ਇਹ ਗੱਲ ਤਾਂ ਸਹੀ ਨਹੀਂ।
Lawrence Bishnoi ने बताया, गोल्डी बराड़ को विक्की और गुरुलाल की हत्या का बहुत दर्द है, मुझे भी है। वो बाहर से लड़ाई लड़ रहा है। उनकी हत्या का बदला मैंने नहीं लिया, लेकिन मेरे लोगों ने लिया है। मूसेवाला नेतागिरी में सिंडिकेट बना रहा था और हमारे खिलाफ गैंग तैयार कर रहा था। जिन्होंने विक्की गुरुलाल को मारा है, अब उनसे बदला लेना है। मूसेवाला का कांग्रेस सरकार में प्रभाव था, वो हमारे विरोधियों को मजबूत कर रहा था। पांचवा, डॉन बनना चाहता था मूसेवाला।
ਨਹੀਂ, ਇਹ ਗੱਲ ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਮੰਨਣ ਵਾਲਾ। ਇਹ ਤਾਂ ਡੀ ਸ਼ੇਮਿੰਗ, ਬੋਡੀ ਸ਼ੇਮਿੰਗ ਕਹਿੰਦੇ, ਡੀਫੇਮਿੰਗ ਹੋ ਗਈ ਤਾਂ। ਇਹ ਚੀਜ਼ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਠੀਕ ਆ ਯਾਰ, ਉਹ ਇੱਦਾਂ ਦਾ ਬੰਦਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਸੀ।
मूसेवाला विक्की की हत्या में शामिल लोगों को बचा रहा था।
ਜਿਹਨੇ ਡਾਊਨ ਬਣਨਾ ਹੋਵੇ ਨਾ, ਉਹ 295 ਵਰਗਾ ਗੀਤ ਨਹੀਂ ਲਿਖਦਾ, ਉਹ ਐਵਰੀਬਡੀ ਹਰਟਸ ਨਹੀਂ ਲਿਖਦਾ। ਬਸ ਇੰਨੀ ਗੱਲ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੂੰਗਾ।
मूसेवाला को शायद डॉन बनना था। वो अपने गानों को हकीकत में बदलना चाहता था। हत्या के लिए पैसा, AK-47 grenade कहां से आए? इस पर बिश्नोई ने बताया कि गोल्डी और सचिन के यूपी के किसी हथियार तस्कर से लिंक्स थे, वहां से हथियार मिले। अगस्त 2021 में विक्की की हत्या के बाद
ਇਹ ਗੱਲ ਇਹ ਦੱਸ ਰਿਹਾ ਸ਼ਰੇਆਮ TV ਦੇ ਉੱਤੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਪਰ ਸਾਡੀ ਪੁਲਿਸ ਨੂੰ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਸਭ ਨੂੰ ਸਭ ਪਤਾ।
ही प्लान चल रहा था। हम शराब व्यापारियों से पैसे लेते हैं, ये पैसा शराब के ठेके से आता है। गुजरात और बिहार में जो शराब कारोबारी शराब ब्लैक करते हैं, हम उनसे फिरौती लेते हैं। उनकी जानकारी हमें जेल के अंदर आने वाले अपराधियों से मिल जाती है। छठा, मूसेवाला के परिवार को नहीं दी धमकी। Lawrence Bishnoi ने sidhu moosewala के परिवार को धमकी देने के बारे में कहा, मूसेवाला के परिवार को हमने कोई धमकी नहीं दी, हमें उनके परिवार से कोई मतलब नहीं है। मूसेवाला के पिता को चुनाव लड़ना है, इसलिए वो हमारे खिलाफ बोलते हैं। वो हमसे
ਉਹੀ ਗੱਲਾਂ ਨੇ ਹੋ ਰਹੀਆਂ ਸਾਰੀ ਦੀ ਸਾਰੀਆਂ, ਜਿਹੜੀਆਂ ਇੱਕ ਮੀਡੀਆ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇੱਕ ਨਰੇਟਿਵ ਦਿਖਾਇਆ ਜਾਣਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਸਾਰੇ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਨਿਕਲ ਜਾਣਗੇ, ਸਿਸਟਮ ਪੂਰਾ ਦਾ ਪੂਰਾ ਕਲੀਨ ਚਿੱਟ ਹੋ ਜਾਊਗਾ। ਯਾਰ ਸਿੱਧੂ ਦੇ ਪਿਓ ਨੂੰ ਜਿੱਥੇ ਲੜਨਾ ਹੈ ਅਤੇ ਉਹ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤ ਦੀ ਮੌਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹ ਐਡਾ ਬੜਾ ਸਮਰਾਜਿਕ ਜਾਂ ਕੁਛ ਵੀ ਉਹ ਖੜ੍ਹਾ ਕਰਨਾ ਚਾਹੇਗਾ, ਉਹਦੇ ਕੁਛ ਹੈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਹੋਣਾ। ਖੜ੍ਹ ਜਾਣੇ ਯਾਰ, ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ ਹੈਗੀ, ਜੇ ਕਿਸੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਇਨਸਾਫ ਮਿਲ ਸਕਦਾ ਤਾਂ ਖੜ੍ਹਨਾ ਚਾਹੀਦਾ, ਕੀ ਦੁੱਖ ਹੈ ਇਹਦੇ 'ਚ।
बदला लेने की बात करते हैं, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। बेवजह इन्होंने कई गायकों को जेल में डलवाया है। सातवां, माफी मांग ले Salman Khan.
Salman Khan को मारने की धमकी देने के मामले में जब Lawrence Bishnoi से सवाल किया गया तो उसका कहना था, Salman Khan काले हिरण को मारने के मामले में हमारे समाज के लोगों से आकर माफी मांग लें, नहीं तो उसका भी ठोस जवाब दिया जाएगा। उन्होंने हमारे समाज से अब तक माफी नहीं मांगी है। मेरे मन में उनके लिए बचपन से गुस्सा है, कभी ना कभी हम उनका अहंकार तोड़ देंगे। उन्हें हमारे देवता के मंदिर में आकर माफी मांगनी होगी। उन्होंने हमारे समाज के लोगों को पैसे भी ऑफर किए थे। हम Salman Khan को शोहरत के लिए नहीं बल्कि मकसद के लिए मारेंगे। आठवां,
ਨਾ ਯਾਰ, ਕਿਉਂ ਮਾਰਨਾ ਇੱਕ ਦੂਜੇ ਨੂੰ, ਹੈ ਨਾ? ਕਿਉਂ ਇਹ ਕਤਲੇਆਮ ਹੋ ਰਹੇ ਨੇ, ਕਿਉਂ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਹੋ ਰਿਹਾ ਯਾਰ? ਖੁਸ਼ ਰਹੋ, ਹੱਸਦੇ ਵਸਦੇ ਰਹੋ।
जेल में कई लूज पॉइंट्स होते हैं। जेल में रहते हुए फोन चलाने, गैंग चलाने के साथ ही साथ इस तरह से किसी मीडिया चैनल से जुड़ने के बारे में जब Lawrence Bishnoi से पूछा गया तो उसका कहना था कि जेल में कई लूज पॉइंट्स होते हैं। Lawrence Bishnoi ने कहा, जेल में कई लूज पॉइंट्स होते हैं, फोन इधर उधर हो जाते हैं, इस तरह से हम जेल में मैनेज कर लेते हैं। हम अपना पक्ष रखना चाहते हैं, हमें लेकर समाज के अंदर नेगेटिव बातें कही जा रही हैं, हमें आतंकवादी कहा जा रहा है और अलग तरह की छवि पेश कर दी है। ऐसे में हम अपनी बात रखना चाहते थे। मैं बोलने में इतना बढ़िया नहीं हूं, कभी टीवी पर नहीं बोला, कोई गलती हो तो आप माफ कर देना। नौवां, अपराध की दुनिया छोड़ना चाहता हूं। अपराध की दुनिया में कदम रखने और उसे छोड़ने के सवाल पर Lawrence
ਨਹੀਂ, ਪੁਲਿਸ ਤਾਂ ਇਹ ਕਹਿ ਰਹੀ ਹੈ ਨਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਜੈਮਰ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ, ਫਿਰ ਜੈਮਰ ਲੱਗਿਆ ਹੋਇਆ ਵੀਡੀਓ ਕਿਤੇ ਇੱਕ ਵਾਰ ਤਾਂ ਮਾੜੀ ਜਿਹੀ ਅੜਨੀ ਚਾਹੀਦੀ ਜਾਂ ਕੁਛ ਹੋਰ, ਪਰ ਕਹਿੰਦਾ ਨੈੱਟ ਨਹੀਂ ਚੱਲਣਾ ਚਾਹੀਦਾ। ਨੈੱਟ ਕਿਵੇਂ ਚੱਲ ਰਿਹਾ ਉੱਥੇ? ਲਾਈਵ ਬੈਠਾ ਯਾਰ ਬੰਦਾ।
Bishnoi ने कहा, इंसान की परिस्थितियां ऐसी होती हैं जो अपराध करवाती हैं। कभी किसी को पता नहीं होता कि वो कहां पैदा होगा। इंसान को जैसा शुरू से माहौल मिलता है या जो उसको सिखाया जाता है वो वैसा ही हो जाता है। मैंने भी उसी हिसाब से कोई अपराध कर दिया होगा और 9 साल से जेल की सजा काट रहा हूं। मैं अपराध की दुनिया को छोड़ना चाहता हूं। मैं यूनिवर्सिटी के केस में जेल गया था। 10वां, मैं राष्ट्र प्रेमी हूं। खालिस्तान की मांग का Lawrence Bishnoi ने विरोध किया है और खुद को खालिस्तान और देश के टुकड़े करने की बात करने वालों का विरोधी बताया है।
ਖੁਦ ਕਤਲ ਕਰੋ, ਛੱਡ, ਠੀਕ ਹੈ। ਇੱਕੋ ਦਮ ਇਹ ਖਾਲਿਸਤਾਨ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ ਉਹਦੇ ਮੂੰਹ 'ਤੇ? ਇੱਕੋ ਦਮ ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਕਿੱਥੋਂ ਆ ਗਿਆ? ਮੈਂ ਕੁਝ ਜ਼ਿਆਦਾ ਨਹੀਂ ਕਹਾਂਗਾ, ਬਸ ਇੰਨਾ ਕਹੂੰਗਾ, ਸਮਝੋ, ਬੈਠ ਕੇ ਸਮਝੋ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ। ਬਹੁਤ ਵੱਡੀ ਪਲੈਨਿੰਗ ਚੱਲ ਰਹੀ ਆ।
Lawrence Bishnoi ने कहा, हम खालिस्तान और देश के टुकड़े करने की बात करने वालों के खिलाफ हैं। मैं और मेरी गैंग आतंकवादी या देशद्रोही नहीं है, हम राष्ट्रवादी हैं। हम लोग भी देश के काम आना चाहते हैं। मैं बाहर आकर गौशाला बनाकर सेवा करना चाहता हूं। अभी मेरा छोटा भाई गौशाला बनवा रहा है। जब मैं बाहर आऊंगा या मुझे मौका मिला तो मैं भी गौशाला बनवाऊंगा। तो ये है Lawrence Bishnoi के एबीपी को दिए इंटरव्यू के मुख्य अंश, जिसमें सब
ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ।
ਮਤਲਬ ਹੁਣ ਕਿਸੇ ਵੀ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਬਾਹਰ ਆਉਣਾ, that's the whole plan, ਠੀਕ ਹੈ। ਕੋਈ ਚੱਕਰ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਸਹੀ ਵੀ ਹੋਵੇ, ਹੋ ਸਕਦਾ ਉਹ ਇਸ ਚੀਜ਼ ਤੋਂ ਬਾਹਰ ਨਿਕਲਣਾ ਵੀ ਚਾਹਵੇ, ਕਿਉਂਕਿ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਦਲਦਲ ਹੈ, ਇੱਥੇ ਵੜ ਤਾਂ ਜਾਂਦਾ ਬੰਦਾ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ, ਪਰ ਆਪਣੀ ਮਰਜ਼ੀ ਨਾਲ ਨਿਕਲ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ ਹੈਗਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਿਸਟਮ ਕਈ ਵਾਰੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਅੰਦਰ ਵਾੜ ਦਿੰਦਾ, ਬਹੁਤ ਕੁਛ ਹੁੰਦਾ, ਬੜਾ ਸਭ ਕੁਛ ਚੱਲਦਾ, ਠੀਕ ਹੈ। ਹਾਂ, ਕਿਤੇ ਨਾ ਕਿਤੇ ਲਾਰੈਂਸ ਸਹੀ ਵੀ ਹੋਊਗਾ, ਬਟ ਕੁਛ ਨਾ ਕੁਛ ਇੱਦਾਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ ਕਿ ਇਹ ਇੰਟਰਵਿਊ ਇੱਦਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋਈ, ਇਹ ਕਰਵਾਈ ਗਈ ਹੈ, ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ। ਬਾਕੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ, ਠੀਕ ਹੈ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।